हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत दोस्त आपके यूट्यूब जैसा कि हम लोगों ने भी बन वर्ड का एक वीडियो डाला हुआ है और जैसा कि और भी बच्चों की डिमांड भी है कि इडियम फेज़िस और यह अपके विजिनॉनियम और इंटॉनियम भी आ जाए तो देख क्या चलिए यहां से देखिए हमारे स्टार्ट हो रहे हैं अगया में अटिय understood है फिसलो के देखोटी में भी यह इस्तरीकाbec कर्देते हैं तो उनका अल्पका कुछ और होता है लेकिन हम लोग उन को शौतMP ःक्स़ाइए ऐसे ह्यां कर देते हैं कि English में भी क्या होता है कुछ चीजों को लोकोक्तियों और मुहाबरों के तोर पे कही जाती है वही है यह इंगलीस में है चलिए Swiping Statement ठीक है यहाँ पे इसका हिंदी घर्थ क्या हो जाता है व्यापक बयान ठीक है और Thoughtless Statement जिसकी कोई सोच मतलब उसमें ना हो ठीक है कि समस्य यह पजल मतलब फसना हुआ यह इस तरीके से आलाइट सी पजल इंपोर्टेंट है चलिए इनफ रोप इसका मतलब होता है कार्य करने की स्वतंत्रता देना इनफ फ्रीडम फॉर एक्शन जैसे बच्चों के लिए का जाता है ना कि बच्चों को उनके कार्य करने की स्वतंत्रता दे दीजिए तो उसलिए इसमें उसमें इनफ रोप ठीक है ऐसे बाई फीट सेंड स्टार्ट इसका मतलब है इर्रेगुलरी यानिकी अनीमित्ता ठीक निसे लिए फेाराइव पर तो आपको जब याद होगा बाई फीट सेंड इस्टार्ट तो आपको बिढ याद वहाँ पर गलत हो जाएगा यह इंप्वॉट्न है अचले same fall of इसका मतलब दूबिधा में में फसना go got into고 go into trouble bit या होता है Ful sorry fell fall off, फिर होता है token strike, token strike का मतलब होता है बड़ी हरताल की चेतावनी देना, ठीक है, जैसे company वगेरा में जो लेवर्स लूग होते हैं, या जो भी है वहाँ के करमचारी हैं, जब देखते हैं कि हमारी चीजों के demand जो हम कर रहे हैं, वो नहीं पूरी हो पाती है, तब वो लोग क्या करते हैं जिसे फिर वो लोग क्या करते हैं, बड़ी हरताल की चेतावनी देते हैं कि भाई हम मेरी का बातों को मानिये, वरना फिर हम लोग सारे लोग हरताल पे चले जाएंगा हरताल पे जाने का मतलब है कि company का नुकसान तो होना ही 100% निर्दारित है, ठीक है, चलिए, फिर आगे देखते हैं, face the music, इसका मतलब बता है डाट खाना, आलोचना जिलना, music पर मत जाईएगा, ये वो वाली music होती है जो घर में बड़े बुड़ों से मिलती है, पिता जी से, मता जी से, ये वो वाली music होती है और ये music आप बिल्कुल भी कभी सुनना नहीं चाहते हैं, तो क्या होता है, गेट रेप्रिमाइंड़, इसका मतलब बता है, डाट खाना या अलोचना जिलना, घर में जाते ही, कि आगे न बाप जादे, देखे ये घूम के आया है, ये देखे खेल के आया है, ये देखे द music, यानि कि डाट खाना, आलोचना, जिलना, याद रखना, यहाँ पर face the music, तो कौन सी वाली music है, घर वाली music है, जिसमें आपको बहुत बुरी तरीके से लताड़ पड़ती है, चलो, look down upon, hate intensely होता है, इसका मतलब ग्रणा करना होता है, look down upon, ठीक, इसका मतलब बता है ग्रणा ठीक है, flogging a dead horse, wasting time in useless effort, जिसका कोई काम नहीं है, उसमें हमें समय बरवात करना, जैसे, घर में जो बच्चे होते हैं, जब उनको आप कहीं है, कि पढ़ना है, तो उनको 50 तरीके की, कहीं पुट्टी जाना है, कहीं हमें ये करना है, कभी बोग करना है, आज मेरी कॉपी चलिए, फिर देखिए, दस नंबर पर कहा है, अंडर अ क्लाउड, इसका मतलब क्योंता है, सक्के दाएरे में आना है, यानि कि अंडर सस्पीसियन, मतलब घर में कोई चीज आपकी बड़ी बहन है, या आपका बड़ा भाई है, आप उन्होंने कुछ खाने को रखा, मालू ठीक है, तो इसका मतलब होता है, सक्के दाएरे में आना, चलिए, फिर है, प्लैड है वो, इसका मतलब है तबाही मचाना, ये काफी important है, कई बार पूचा जा चुका है, cursed distraction होता है, ठीक है, no love lost between, यानि कि इसका मतलब संबंदों में खटास होना, no love lost between, यानि कि उन लोगों देखो, fear and square, इसका मतलब होता है, इमानदार, honest, ठीक है, fear and square, इसका मतलब होता है, इमानदार, या कह सकते है, honest, चलिए, अब white elephant, इसका मतलब होता है, बहुत महेंगी बस्तु, ठीक है, महेंगी ही कह सकते हैं, और birth भी, जिसका कोई मतलब ने, जैसे white elephant, अब white elephant का क्या एलिफेंट एलिफेंट हो ता बुचाएं वाइट हो एलिफेंट तो एलिफेंट है इसलिए कहा गया है कि महेंगी और व्यर्थवस्तु जो होती है costly or troublesome possessions तो इसका मतलब है यह वाइट एलिफेंट जैसे वाइट एलिफेंट कहीं भी हो हमें क्या मतलब इसलिए कहा गया है कि महेंगी और व्यर्थवस्तु यह बहुत बार पूछा जा चुका है आउट एंड आउट ठीक है पूरी तरीके से बाहर तो मतलब टोटली पूर्थेंट ठीक है इसका मतलब तरीक है इसका मतलब आप पानी नहीं रोक सकते हैं तो इसका मतलब मैं आपको यह नहीं कह रहा हूँ कि ऐसा है मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ does not hold water यानि कि जब आप बानी को नहीं रोक पा रहा हो तो मेरी बातों को कैसे रोक पाओगे ठीक है जैसे मैंने याद किया था मैं तो ज्यादा तर जैसे ऐसे पड़ता था अब वाइट एलिफेंट महेंगी और वेर्थवस्त मुझे पता था अब कॉस्टली और ट्रबलसम जो है आएगा तो आपको वहां पर मिल जाएगा चलिए अब वाइट गो चेस वेर्थ प्यास इसका फटल सर्श होता है ठीक है इसका मतलबता है जब जिसको हमें पता है कि ये चीज हमसे नहीं होनी अब उसके पीछे आफालतों का प्रयास करते रहे तो वो वेर्थ प्यास होता है ठीक है जैसे जब लोग दिल्ली में रहत बहुत पहले की बात है तो लोग जब दिल्ली में रहते थे तो वहां पर कई लोग ऐसे थे जो खाना नहीं बना पाते थे तो लोगों ने देखा दुनिक कई बार स्टार्ड के उनको पता था कि हमसे नहीं बनना रोटी गोल नहीं बन सकती है सबजी में नमक जादा हो इन ए टाइट कोरनर काथिन परिस्तिती में ठाइट कोर्नन मतलब को ना होता है टाइट मतलब कसा हुआ तो जब कसा हुआ को ना तो कसी हुई चीज का मतलब कठिन परिस्तिती में हो गया इन डिफिकल्ट सिचुएशन चलिए फिर बीज नंबर देखिए ग्रीन टॉम ग्रीन थम्ब क्या हो जाएगा सो भाविक्ता टू है वन नैचुरल इंट्रेस्ट यानि कि जब आपका प्राकृतिक तरीके से उसमें इंट्रेस्ट हो गया यानि कि जिसको सोभाविक्ता बोलते हैं जिसको ग्रीन टॉम थम बोलते हैं चलिए फिर देखिए यहां से जो है एसो यानि कि ऑडिट का जो वो ओफिसर होता है एसो ऑडिट ऑफिसर उसका दोजार तीन में ये questions पूछे गहते है going places इसका क्या होता है प्रतिबाजालिया और सफल गयती talented and successful चलो देखो मैं अपना बताता हूँ मैंने जब इनको याद करना स्टार्ट किया था मैंने कैसे याद किया था जैसे मैं देखता था मुझे पढ़ने में जो बहुत आसान लगते थे ठीक है म मैं पहले उनको याद कर लिता था फिर देखता था अच्छा 20 लिखे हुए थे जैसे आपको एक पेज में 27 दिखाई देरे तो मैंने क्या किया इनमें जैसे मैंने देखा तो देखा ऐसे करके going places यार ये पढ़ने में सही लग रहा है अच्छा इसकी हिंदी क्या है अच्छा याद करनी है तो इसलिए मैंने क्या किया सरल है अच्छा याद कर लिया तो ऐसे याद किया ठीक है इन cold blood निर्ममत्या निर्गमत्या इसका मतलब होता है murder done with intention and planning जिसमें जैसे जो murder बिल्कुल पूर्णता है सोस समझ के किया गया हो जिसको पूरी तरीके से सोस and planning यानि कि उसको बहुत planning और उसको पता था कि हमें ये करना है तभी वो उसने किया तो इसलिए in cold blood बहुत important है off and on कभी-कभी simple सी बात है सभी के mood में होता है कि यार आज mood बहुत off है आज मेरा तो mood बहुत on है तो off and on किसके लिए होता है कभी-कभी के लिए occasionally ठीक है जैसे ये वाले सब्दा है न मुझे बहुत अच्छे लगते थे क्यों off and on कभी-कभी occasionally ये पता होते हैं इंगलिस में वो सब्द जो हमको बहुत अच्छे से पढ़ने में समझ में आ जाते हैं आसानी से लगता है कि यार ये हमें याद रहेंगे तो हम क्या करते हैं उनको हम जिरूर याद करते हैं मैं अपना बताता हूं मैं उनको टिक लगा कि ऐसे याद कर लेता था पिर जब दुबारा पड़ता था तो वो चीज़े याद होती थी अच्छा यार यहां पे तो on and off बताया था off and down का मतलब होता है कभी-कभी occasionally तो वो टिक लगा होता था पता होता था यह याद है ऐसे याद कर लेते थे अधिए जैसे हार्ड ये हार्ड फास्ट इसका मतलब होता है सक्त ठीक है यानिकी हाड मतलब बहुत कथिन और फास्ट मतलब तेज कथिन और तेज तो वो सिंपल वे इन दा फिर अलब डर कर भाग जाना to keep up to keep in touch संपरक में रहना to keep up to संपरक में रहना यह बहुत important है यह आपको मैं बता दूँ यह errors में भी पूछा जाता है आपका फिल इंदी blanks में कभी कबार पूछा जाता है तो यह errors में इसलिए पूछ दिया जाता है यहाँ पे जिए to keep बिद हो जाता है यहाँ पे अपकी जगह पे यह लोग बिद पूछ देते है ठीक है to keep बिद फिर वहाँ पे हमारे दिमाग में आता है हमने तो पढ़ा था to keep up ऐसे करकर कुछ याद था या ऐसे करकर कुछ पढ़ा था तो क्या होता है वो बिद और आप याद नहीं रहता लेकिन to keep याद रहता है उसका मतलब हमें याद होता है कि संपर्क में रहना था तो यह चीज़े हमें जो है दिक्कत दे जाती है ठीक है तो इसलिए वहाँ पर यह गलत हो जाते है छलिए फिर 27 नमबर देखे make a clean breast इसका मतलब हमें बिना जिज़क या डर के जुर्म की गलती कबूलना confess with reserve ठीक जब मतलब आपने कोई गलती की है उसको आप बिना किसी डर के और बिना किसी मतलब जिज़क हम वो सब कुछ आप अपनी गलती कबूल लेते हो घर में तो कई बार कबूली होती है भाई चलो फिर क्या है फिर यहाँ पर दिया हुआ है heads with roll क्या दिया हो है heads with roll इसका मतलब है इस्थानांत्रड होने है ने कि transfer bill take place heads and heads with roll roll मतलब घूमना होता है घूमनेगा तो वो एक जगह से दूसरी जगह जाएगा तो क्या होगा इस्थानांत्रड होना यानि कि transfer होना ऐसे कह सकते है transfer bill take place तो roll के लिए हमने याद किया है इस्थानांत्रड होना roll मतलब घूमना जब घूमेगा तो एक जगे से दूसरी जगे जाएगा ही जाएगा, तो वो इस्थानांतरित हो जाएगा, make no bones about, यानि कि बेजीज़क, do not have any hesitation in anything, चलो, ठीक, take after, इसका मतलब सम्मान देना, resembles, ये जो take after आप देख रहे हैं, ये आप से error में पूछा जाएगा, बहुत बार पूछा जाता है, एक बार नहीं, take भी दोता है, take after करता है, इस तरीके से take after, इस तरीके से बहुत सी चीज़े होती है, जो take के साथ बो रख देंगे, ठीक है, कोई preposition उठा के रख देंगे, आपको लगेगा कि यार, हाँ, ये तो मैंने पढ़ा हुआ था, ठीक है, take after, सम्मान देना होता है, स्वारी, सम्मान देना बता रहा हूँ, यहां पर resembles लिखा है, तो मैं ध्यान नहीं दिया, resembles का मतलब होता है, समान होना, ठीक है, टेक आफ्टर का मतलब होता है, समान होना, resemble, to stave off, to stave off का मतलब होता है, postpone यानि की टाल देना, to give a peace of mind, यानि की फटकारना, जिसको नहीं कहते हैं, गाउं में लोग कहते हैं, आज मैंने उसको बहुत फटकारा, इसका मतलब होता है, डाटना, ठीक है, to give a peace of mind, तो इसका मतलब होता है, फटकारना मतलब डाटना, to reprimand, फिर 33 नमबर दीके, rest on low reels, इसका मतलब होता है, पुरानी उपलब्दियों पर गुडगान करना, जैसे, मा लिए पुरानी उपलब्दी मैंने कभी, एक मैच में, एक ओवर में, छे चक्के मार दिये थे, अब बले from laurels, यानि कि to be complacent, चलिए, 34 नमबर देखिए, pay through nose, यानि कि अत्यदिक मूले भरना, जब आई अपनी nose के, यानि कि नाक के जरिये से, आप किसी भी चीज को pay करोगे, तो simple that, नाक बहुत sensitive होती है, अगर आप उससे करोगे, तो चोट, डर, कुछ भी इस तरीके की चीजे हो भरना, तो pay an extremely high price, क्या हो जाएगा, pay through nose, जब आप अपनी nose से किसी चीज को pay करते हो, ठीक है, nose के माद्यम से, यानि कि नाक के माद्यम से pay करते हो, तो अत्यदिक मूले भरना, बहुत मूलेवान बन जाता है, क्यों कि, वहां से आपकी जान भी जा सकती है, तो इसलिए pay through nose, यानि कि बहुत अत्यदिक मूले भरना, या बहुत जादा pay करना, चलिए, draw on fancy, यानि कि कलपना करना, draw on fancy, कलपना करना, use imagination, कलपनाओं में तो, बच्चे जब हम लोग पढ़ाई कर रहे होते हैं, सारे-सारे कलपनाओं में जी रहे होते हैं, बहुत कुछ कलपना कर लेते है चलिए, turn and honest living, क्या होता है, इमानदारी से, अब honest आ गया तो simple से बात, इमानदारी से related होगा, make and legitimate living, इमानदारी से, give the game away, राज खोलना, give the game away, यानि कि आप game से अलग जाए रहे हो, अब हम लोग किसी भी topic पर बात कर रहे हो, उस topic पर बात ना करके, आप किसी उसकी बातों उसकी life की बातों को explain करने लग जाओ, वहाँ पर वो सारी चीज़, तो give out the secret, यानि कि राज खोलना, चलो, cheek by jaw, very near, बहुत नजदी, 49 number, give in, यानि कि yield, हार मानना, 40 number, run, route, क्या हो जाता है, act without restraint, यानि कि स्वतंतरता का हनन करना, जिसमें आपकी स्वतंतरता छीन ली जाए, यानि कि आपको जो करना चाहरा है हो, वो ना करने दिया जाए, ठीक, go throw fire and water, आप देखो fire and water आ रहा है, तो simple सी बात है, fire मतलब खतरा है, और water मतलब, water मतलब भी खतरा है, water का मतलब यह नहीं है कि आग और पानी, आग और पानी दोनों में खतरा है, पानी में डूब सकते हो आगे में जल सकते हो, तो go throw यानि कि इसके माध्यम से जाना, तो simple सी बात है, जब इनके माध्यम से जाओगे, तो खतरा हो रहा होगा, तो देखो कोई भी खतरा मोल लेना, जब हम उसके माध्यम से जा रहा है, यानि कि हम आग की परवाय भी नहीं कर रहे है, आग के माध्य चलिए, put up with, tolerate, यानि की बरदास्त करना, put up with, ठीक, क्या होता है, बरदास्त करना, by faiths and starts, इसका मतलब होता है, अनीमित, irregularly, अभी इसके बारे में बात होई थी, by faith and start, इसका मतलब होता है, अनीमित, irregularly, चलिए, 35 नमबर देखिए, reading between the lines, यानि की छुपे हुए अर्थ को रहा हो, जो बीच में चीज़े, जैसे आप लिखते हैं, कि poem के बारे में, stanza के बारे में उनको बताओ, तो क्या होता है, इसका मतलब यह होता है, कि आप इस कभिता की चार लाइन को समझिए, और इसको explain करके आप इसको बड़े में बताईए, पूरा explain कीज़े, तो वही च चुपे हुए अर्थ को समझना, reading between the lines, understanding the hidden meaning, ठीक है, यह हम लोगों के जब छोटे थे तो poem में लिखने को बहुत आते थे, high school, 11th में, 12th में, कि इसके stanza के बारे में बताओ, इसकी poem के बारे में बताओ, ठीक है, तो यह आते थे, चली, वहाँ पे यह meaning समझ में नहीं आते बट अब यहाँ पे यह meaning समझ में आते हैं कि इसका क्या आर्थ था, चलो, फिर देखो, फिर आगे क्या है, लिखा हुआ, get the shake, यानि की बरखास्त होना, dismissed form, ठीक, dismissed form, pros and cons, क्या हो जाएगा, considering all the facts, सारे पहलों को जाचना, by leap and the words, बहुत important, सीख गरता से होता है, very quickly, by leap and words, यानि की सिख गरता से बहुत quickly, in the good book, जब आप simple थी वाद, good book, भाई किसी की good book होना, तो मतलब आप उसके favorite हो जाना, तो अच्छे संबंद बनाए रखना, in favorite with boss, ठीक है, in the good book, अगर आप मैं, आप से कहते हूँ कि आप मेरे good books में आगे, इसका मतलब आप मेरे favorite हो गए हो, ठीक है, यहाँ से याद रखिए, इतने में, आपको मुझे पता है, बहुत अच्छे से याद रहेगा, और देखें, जब भी ऐसा सरल सब्द बने, आप उसको क्या करिए, आप उसको ठीक जरूर लगा लिए, इसका मतलब यह सरल चीज है, यह जल्दी याद हो जाएगी, और जब जल्दी याद हो जाएगी, तो उस पे ज़्यादा फोकस नहीं करना पड़ेगा, बाकी चीजों पर आप फोकस कर सकते हो, इन दी लॉंग रन, आखिरकार, जब लॉंग रन होगा, जैसे आप किसी चोर को पकड़ाएगा, बहुत भाग रहाएगा, फिर पकड़ लिया, फिर क्या होगा, फिर आप यही कहोगा, अरे आखिरकार, मैंने चोर को पकड़ लिया, तो फिर वही होता है, इन दी लॉंग का मतलब हो जाएगा आखिरकार अल्टिमेटली ठीक है चलो to be always opens back and call क्या होता है इसका मतलब आग्या में हाजिर रहना ठीक है जैसे to be always once back and call तो इसका मतलब है आग्या में हाजिर रहना जैसे ही उन्होंने कहा कि आप आजाओ आप पहुंच गए at once disposal ready to serve once monster ठीक है turn a deep ear अनसुना करना हमें सुनाई दे रहा है सब कुछ है कहा गया घर पे आज मार्केट जाना है आपने जोना हाँ मार्केट जाना है ठीक है चले जाएगे बास काम खतम तो यह चीज होती है to be always once back and turn a deep ear मतलब deep ear मतलब बहरा बन जाना ठीक है turn मतलब पलट अब जो थे उससे पलट गए अब जो हो क्या बन गए हो पहले आपको सुनाई देता था लेकिन अब क्या है अब आपको सुनाई नहीं दे रहा इसलिए लिखा turn a deep ear यानि कि अंसुना करते नहीं सुन तो लिया लेकिन अब हम आपकी किसे से लड़ाई हो गए अब वो आप से तकड़ा भी है क्या करेगा आप तो मारने जाओगे उसको लेकिन वो पकड़के आपको घसीड के बहुत मारेगा तो आप क्या होगा आप पूरी जीजान लगाते हो तो उसमें क्या होता है आप सोचते हो नहीं यार कुछ कर पार है, चलो पकड़े के इसको नोच लेते हैं, काट लेते हैं, तो उसका मतलब होता है, जब हम अपने सब कुछ लगा देते हैं, ठीक है, जब हम अपना सब कुछ लगा देते हैं, तभी तो फिर जब हम देख रहें, जीत नहीं पार है, त जीत नहीं पारा, तब वो क्या करता है, आके थूक देगा, काट देगा, या नोच के भाग जाएगा, तो यही होता है, to fight tooth and nail, यानि कि अपने दातों और नाखुनों के साथ, लडाई लड़ना है, ठीक है, तो मतलब होता है, दड़ता के साथ संगर्ज करना होता है, ठीक है, फिर पच्पन नंबर, the green-eyed, इसका मतलब क्यों होता है, इरश्यालू, क्या होता है, इरश्यालू, used as a way of taking about, मतलब मौले में जो महिलाएं नहीं होती हैं, बैठ जाती आके हैं, फिर अपनी बहुँओं की बुराईयां करनी इस्टार्ट कर देती हैं, तो वो लोग क्या करत इरश्यालू, इरश्यालू, जैसे ये कर सकते हैं, वो अपनी बहुँओं से इरश्या करती हैं, इरश्यालू तो खेर, कहना सही नहीं होगा, लेकिन हाँ, फिर भी, वो अपनी बहुँओं की वहां पे बुराईयां करती है, used a way to talking about, यानि कि उसके वारे में बात करने का को आखों वाला तो हरी आखों वाला क्या होगा इरश्यालू होगा ठीक है चालो तो देखो पच्पन हमारे यहां पर कंप्लीट हो गए इसके बाद में आने वाले समय में हम लोग और भी चीज़े आपके लिए ऐसे कि परड़े के परड़े आप लोगों को एक वीडियो मिलता हेगे यह आपको दिन में कि अप लोग कुद बताईयेगा किस को चाईए जिस दाइम बीच आइए बालोड चाहिए यह उप लोग तो देखिएगा थीच यह शलिए दोस्तों आज की क्लास यही पर ऐप करता है इं जिलते हैं हमें ऑागले क्लास में तब तक के लिए जय हि अच्ड़स तो